Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे important short answer type questions of subject pharmaceutical jurisprudence और ये इसका पार्ट टू वीडियो है, जहां पार्ट वन वीडियो में हम लोगों ने 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उसके सॉल्यूशंस को डिस्कस किया था। ठीक उसी तरीके से इस वीडियो में बाकी के बचे हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग उनके सॉल्यूशंस के साथ डिस्कस करेंगे। ये सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर्स के डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा पूछे जा चुके हैं। सो आपको एग्जाम में जाने से पहले कम से कम इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर देखने लेना चाहिए। ये वीडियो हमारे B pharm fifth semester third year students के लिए और diploma in pharmacy second year students के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे मैंने पहले ही कहा कि हम लोगों ने 25 क्वेश्चन इसके पहले ही डिस्कस कर रखे हैं, तो हम 26 नंबर के क्वेश्चन से अब शुरू कर रहे हैं। तो जो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, जिसमें आपसे डिफरेंस पूछा जाता है, what is the difference between manufacturing bond and in bond and outside bond of medical and toilet preparation act 1955। एक चीज तो ये कि कई बार प्रश्न में केवल मैन्युफैक्चर इन बॉन्ड और आउटसाइड बॉन्ड के बीच का डिफरेंस पूछ रहा है, और ये भी पूछा जा सकता है कि ये किस एक्ट के अंतर्गत आता है, तो आप कहेंगे कि ये medicinal and toilet preparation act 1955 के अंतर्गत आ रहा है। इसमें है क्या? इसमें जो भी प्रिपरेशंस हैं, अल्कोहल कंटेनिंग प्रिपरेशंस या अल्कोहल का जो यूज करना है जिस प्रिपरेशन में, उनको हम लोग दो तरीके के फॉर्म में या दो तरीके के लाइसेंस में बांट सकते हैं। एक है हमारा मैन्युफैक्चर इन बॉन्ड और दूसरा है हमारा मैन्युफैक्चर आउटसाइड द बॉन्ड. तो ये दो तरीके के हैं। अब इसमें डिफरेंस क्या है, तो जो मैन्युफैक्चर इन बॉन्ड है वो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर्स के लिए यूजफुल होता है, जबकि आउटसाइड बॉन्ड जो है वो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चर के लिए होता है। मैन्युफैक्चर इन बॉन्ड में जो है हमें एक एक्साइज स्टाफ होता है जिसके सुपरविजन में सब कुछ होता है, जबकि एक्साइज स्टाफ की कोई आवश्यकता नहीं होती आउटसाइड बॉन्ड में। एक्साइज ड्यूटी जो है वो जब भी फिनिश प्रोडक्ट को बॉन्डेड लेबोरेटरी से रिमूवल किया जाता है उस समय देना पड़ता है, जबकि जब भी हम रेक्टिफाइड स्पिरिट खरीद रहे होते हैं आउटसाइड बॉन्ड में तभी हमें एक्साइज ड्यूटी देना पड़ता है, हमें बार बार नहीं देना पड़ता, एक ही बार में पेमेंट हो जाती है। जो कंस्ट्रक्शन होता है बॉन्डेड लेबोरेटरीज का, वो उसमें चार तरीके के डिफरेंट कंपार्टमेंट्स होते हैं। एक तो रॉ स्पिरिट जो आया है उसका स्टोरेज करने के लिए, दूसरा मैन्युफैक्चरिंग रूम, तीसरा फिनिश गुड प्रोडक्ट्स को रखने के लिए उसका स्टोर रूम, और एक चौथा जो एक्साइज स्टाफ आपको चाहिए उसके लिए एक ऑफिस जिसके सुपरविजन में सारा काम होगा। जबकि नॉन बॉन्डेड लेबोरेटरीज के अंदर केवल आपको raw spirit store, manufacturing room और फिनिश गुड रूम की जरूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर एक्साइज स्टाफ नहीं होता, इसीलिए उसका ऑफिस बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर एडवांस में सिक्योरिटी मनी देनी पड़ती है इन बॉन्ड में, जबकि आउटसाइड बॉन्ड में हमें एडवांस सिक्योरिटी मनी की कोई ज़रूरत नहीं होती। एक और ख़ास बात है कि जो आउटसाइड बॉन्ड होता है इसमें गवर्नमेंट जो इंफ्रास्ट्रक्चर के रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें थोड़ी बहुत छूट दे सकती है, जबकि जो अल्कोहल का कंजप्शन है अगर वो बहुत ही कम मात्रा में हो रहा है, करीब 100 लीटर से कम यूज़ हो रहा है, अगर अल्कोहल मैक्सिमम 100 लीटर तक यूज़ हो रहा है तो कुछ छूट जो है स्टेट गवर्नमेंट दे देती है, जबकि इस तरीके का कोई रिलैक्सेशन इन बॉन्ड में हमें देखने को नहीं मिलता। कहने का मतलब चाहे आप कम मात्रा में यूज़ करिए अगर आपके पास इन बॉन्ड, अ, लाइसेंस है, या फिर ज़्यादा मात्रा में यूज़ करिए, वहाँ पर आपको किसी तरीके का रिलैक्सेशन गवर्नमेंट के द्वारा नहीं मिलता है। जब, अ, जो स्प्रिट होती है, जो स्प्रिट हम ऑब्टेन करते हैं, कहाँ से लेंगे, डिस्टिलरी से लेंगे या स्प्रिट वेयर हाउस से, इन, इन बॉन्ड में, वहाँ पे इंटेंट, अ, जो प-, प्रिपरेशंस होती है वो दो कॉपी में होती है, जो भी हमारा इंटेंट है उसको लेने के लिए, जबकि आउटसाइड बॉन्ड में ये तीन कॉपी में हमें देना पड़ता है। यही अंतर है हमारे इन बॉन्ड में और आउटसाइड बॉन्ड में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What are the labelling instructions for schedule X drugs? Schedule X drugs हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि क्या होती हैं। अ, ये वो ड्रग्स हैं जिनको बे-, अ, जिनकी आदत पड़ जाती है और जिनको हमें, अ, या नारकोटिक ड्रग्स हैं या साइकोटिक ड्रग्स हैं जिनको हमें, अ, बिना प्रिस्क्रिप्शन के, अ, सेल नहीं करना होता है बाय the, a, retail store. तो इसमें एक, अ, लाल रंग का बॉक्स बनाते हैं जिसपे एक्स आर एक्स लिखा होता है ताकि पता चल जाए कि शेड्यूल एक्स की ड्रग है ये, और एक वार्निंग भी लिखी रहती है कि शेड्यूल एक्स ड्रग है और इसको आपको सोल्ड करना है केवल एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही, बिना प्रिस्क्रिप्शन के इसको सोल्ड नहीं कर सकते। और जो प्रिस्क्रिप्शन है, जैसा हमने पहले कहा था कि शेड्यूल एक्स में हम उस प्रिस्क्रिप्शन को दो साल तक स्टोर करके भी रखते हैं, उसकी एक कॉपी ले लेते हैं जेरोक्स करके, और उसको रखना पड़ता है कि कभी भी मांग सकता है ड्रग इंस्पेक्टर या अथॉरिटीज़ की आपने किसको ये ड्रग्स जो है वो सेल की थी। Next question is formula for calculating retail price of the formulation. जो हमारा डीपीसीओ है, जो ड्रग प्राइस का जो कंट्रोल अथॉरिटी है या उसका जो ऑर्डर है, उसमें हम लोग जो भी ड्रग है जो कि पब्लिक डोमेन में है, जिनका प्राइस रिटेल प्राइस जो होता है वो फिक्स होता है, उससे ज़्यादा प्राइस नहीं लिया जा सकता। इसको कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला है जिसे हम लोग रिटेल प्राइस का फॉर्मूला बोलते हैं, और वही फॉर्मूला आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो रिटेल प्राइस इक्वल टू, जो हमारा material cost plus CC plus PM plus PC into one plus MAP upon hundred plus ED. This is the formula. और इसमें इन सब का शॉर्ट फॉर्म का क्या मतलब है, आरपी का मतलब होता है रिटेल प्राइस जो आप कैलकुलेट कर रहे हैं, एमसी का मतलब है मटेरियल कॉस्ट जिसमें सभी प्रकार के कॉस्ट, अ, कॉस्ट जो ड्रग्स को बनाने से रिलेटेड है या उसमें जो भी आप फार्मास्यूटिकल एड या एक्सिपिएंट्स ले रहे हैं उनको जोड़ने का। कन्वर्जन कॉस्ट जो है वो, ए, जो भी कॉस्टिंग और जो फिक्स प्राइस है एवरी ईयर का वो गवर्नमेंट के द्वारा तय किया जाता है, उससे हम कन्वर्जन कॉस्ट निकालते हैं, वो इसमें ऐड करते हैं। फिर जो पैकिंग मटेरियल का फॉर्मुलेशन का जो पैकिंग मटेरियल का कॉस्ट है वो हम इसमें ऐड करते हैं, और, अ, इसके बाद जो है हम इसमें ऐड करते हैं हमारे पैकिंग चार्जेस जो कि इस्टेब्लिश किए जाते हैं every year, uh, by the government. और इसके बाद maximum allowable post manufacturing expenses जिसमें जो आपका रिटेलिंग की जो बात आप कर रहे हो, जो आपका मार्जिन है मैन्युफैक्चर का, जो ट्रेड का मार्जिन है, और सभी कुछ को ऐड करके हमारा एम ए पी ई बनता है, that is maximum allowable post manufacturing expenses. इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन प्लस मैप अपॉन हंड्रेड, तो एक पूरा का पूरा कैलकुलेशन निकल के आ जाता है। कई बार कुछ ड्रग्स जो होती हैं वो इंपोर्ट करके आती हैं, तो उनके रिटेल प्राइस में ईडी यानी कि जो एक्साइज ड्यूटी है वो भी जो है वो ऐड कर दी जाती है। अगर वो इंपोर्टेड ड्रग नहीं है, यही बन रही है, तो ये ईडी जो होता है ये कॉलम हटा देते हैं, जीरो कर देंगे सिंपल, और यही फार्मूला जो है जिससे आपका रिटेल प्राइस जो है वो कैलकुलेट किया जाता है। कई बार यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा ये प्रश्न पूछा गया है। Next question is define intellectual property rights. हम लोग पिछले वीडियो में भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में बात कर रहे थे, जिसमें पेटेंट था, कॉपीराइट था, ट्रेडमार्क था, ईटीसी। तो इन सबको एक साथ हम क्या बोलते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। यानी कोई व्यक्ति की कोई क्रिएशन है जो कि उसके दिमाग के द्वारा या उसके द्वारा की गई है, जो कि किसी और के व्यक्ति के द्वारा नहीं की जा सकती, उसी को हम लोग उसको उस उसके उस क्रिएशन को प्रिकोर करने के लिए, उसको बचाने के लिए, दूसरों के द्वारा उसको कॉपी न किए जाने के लिए जो राइट्स देते हैं उसी को हम लोग कहते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। ये क्रिएटर को एक, जो क्रिएटर है उसको एक एक्सक्लूसिव राइट देता है और एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम तक के लिए वो राइट उसको मिलता है। इसमें कोई लिटरेसी से रिलेटेड वर्क है, कोई आर्टिस्टिक वर्क है, वर्क है, कोई इन्वेंशन है, कोई नया चीज़ उसने किया है, कुछ क्रिएशंस ऑफ माइंड्स हैं, कोई डिज़ाइन है, कोई सिंबल है, किसी तरीके के कोई नाम है या इमेजेस हैं, इन सभी चीज़ों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के द्वारा हम लोग स्टोर कर सकते हैं या बचा सकते हैं, दूसरों के द्वारा कॉपी ना हो। और जो क्रिएटर है उसको एक, एक राइट या उसको कह सकते हैं कि एक कुछ समय के लिए उसके पास ये पावर दे सकते हैं कि उसका यूज़ वो स्वयं करे, कोई और व्यक्ति उसका यूज़ ना कर पाए। ठीक है। और जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है वो लॉ के द्वारा जो है उसको प्रोटेक्ट किया जाता है। कुछ लॉ है जैसे पेटेंट लॉ है हमारा, कॉपीराइट का लॉ है, ट्रेडमार्क के लॉ है, और इस तरीके से जो फाइनेंशियल बेनिफिट है या जो उस पूरे काम से, उस पूरे क्रिएशन से जो क्रिएटर है उसको फ़ायदा पहुंचे, स्टार्टिंग में इसकी जो है व्यवस्था की जाती है, उसी को हम लोग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंतर्गत रखते हैं। Next question is what do you mean या understand by the loan licence and repacking licence. देखिए दो तरीके की चीज़ें हमें मार्केट में देखने को मिलती हैं ड्यूरिंग द मैन्युफैक्चरिंग, और जो लोन लाइसेंस है वो और दूसरा रिपैकिंग लाइसेंस। तो जो सेक्शन 138 ए है the drug and cosmetic rules 1945 में, ये ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट नहीं है, ये ड्रग एंड कॉस्मेटिक रूल्स 1945 के सेक्शन नंबर 138 ए में लोन लाइसेंस का वर्णन किया गया है, जिसमें बताया गया कि कोई भी मैन्युफैक्चरर जिस जो कि एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल करके बैठा हुआ है, वो किसी मार्केटिंग यूनिट या मार्केटिंग कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट साइन करता है और कहता है कि जो उसकी प्लांट और मशीनरी है वो मार्के-, मार्केटर जो है वो यूज़ कर सकता है और अपने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स जो है वो बनवा सकता है। ठीक है, इसके लिए जो मैन्युफैक्चरिंग या जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या जो मैन्युफैक्चरर है वो स्टेट गवर्नमेंट से लाइसेंस या ड्रग लाइसेंस जो है वो उससे माँगता है और इस एग्रीमेंट के द्वारा उस पर काम जो है वो किया जाता है। इसी को हम लोग कहते हैं लोन लाइसेंस, यानी जो मार्केटर है उसके पास लाइसेंस नहीं है, मैन्युफैक्चरर के पास लाइसेंस है और मैन्युफैक्चरर जो है वो बना करके हमारे, अ, मार्केटर को दे रहा है। ठीक है, और लाइसेंस कौन लेगा? मैनु-, अ, मैन्युफैक्चरर लेगा। रीपैकेजिंग लाइसेंस क्या है? रीपैकेजर एक ऐसा व्यक्ति है जो कि किसी बिजनेस को टेक ओवर प्रोडक्ट, किसी, अ, बिजनेस है जिसमें, अ, जो प्रोडक्ट्स हैं उनको टेक ओवर कर रहा है मैन्युफैक्चरिंग ब्रांड से एक आदमी, और अपना ब्रांड बता करके अपने ब्रांड में उसको रीपैकिंग करके वापस से बेच रहा है, अ, या उसकी मार्केटिंग कर रहा है, उसे हम बोलते हैं repackaging licence. Next question is what is the role of drug inspectors. हम सभी लोग जब फार्मेसी में करने आते हैं या कर रहे होते हैं तो सभी लोगों को लगता है कि एक सबसे अच्छी पोस्ट है ड्रग इंस्पेक्टर, लेकिन उसका काम क्या है as per drug and cosmetic act. तो जो ड्रग इंस्पेक्टर्स होते हैं वो ड्रग की सेफ्टी को, उसकी यूटिलिटी के परफॉर्मेंस को, जो कंसिस्टेंसी है उसको, जब से वो मैन्युफैक्चरिंग हुई या सोल्ड हो रही है रिटेल आउटलेट पे, इन सभी चीज़ों को वो क्या करते हैं, चेक करते हैं। ड्रग इंस्पेक्टर्स को हम लोग क्वालिटी कंट्रोल इंस्पेक्टर्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो ये चेक कर रहे होते हैं कि जो मेडिसिन हैं, जो उनका यूटिलाइजेशन है, जो उनका कंजम्पशन है, वो ह्यूमन के लिए, इंसानों के लिए या जानवरों के लिए पूरी तरीके से क्या हो, सुटेबल हो। जो भी ड्यूटीज़ हैं इंस्पेक्टर्स की, उसमें यह है कि सबसे पहले तो वो एक लाइसेंस जारी करे जहाँ से, जिस परमाइसिस से ड्रग का सेल हो, यानी जो भी रिटेल स्टोर है, जो भी आपके थोक की दुकानें हैं, इन दोनों जगहों पर लाइसेंस चाहिए और वो लाइसेंस जारी करने वाला व्यक्ति ड्रग इंस्पेक्टर ही होगा। साथ ही साथ जो ड्रग इंस्पेक्टर है वो इंस्पेक्ट कर सकता है इन सभी स्टेब्लिशमेंट को, इन सभी फार्मेसी स्टोर्स को, ड्रग स्टोर्स को कम से कम साल में एक बार, और इंश्योर करेगा कि जो लाइसेंस की कंडीशंस बताई गई थी वो सभी लाइसेंस की कंडीशंस फॉलो हो रही हैं। साथ ही साथ जो, अ, अ, सैम्पलिंग इत्यादि भी वो कर सकता है, वहाँ से उसको लगता है कि कुछ गड़बड़ी है या कुछ गलत हो रहा है तो उन ड्रग्स की सैम्पलिंग करेगा और उसको टेस्टिंग के लिए या उसकी एनालिसिस के लिए अगर उसे लगता है कि ज़रूरत है तो उनको वो एक्ट के रूल, अ, रूल और एक्ट को फॉलो करवाने के लिए उनको ले करके वो टेस्टिंग के लिए या सैम्पलिंग करके उसको एनालिसिस के लिए, अ, ड्रग एनालिस्ट के पास या टेस्टिंग लैबोरेटरी में उसको भेज भी सकता है और इसके रिपोर्ट को लेकर के एक्शन जो है वो, अ, परफॉर्म कर सकता है, अ, सस्पेंड कर सकता है लाइसेंस को या कोई और काम इस तरीके से, ताकि ड्रग की जो क्वालिटी है और जो क्वांटिटी है वो लगातार मेंटेन रहे। Next question is write the constitution of state pharmacy council.
फार्मेसी काउंसिल जो है द फार्मेसी एक्ट 1948 के द्वारा जो है वो बनाई गई। दो तरीके की, एक है अपना सेंट्रल काउंसिल है, that is the pharmacy council of India. अगर आप इंडिया में पढ़ाई कर रहे हैं फार्मेसी की तो उसका काम ये है कि वो पूरी तरीके से आपके एजुकेशन रेगुलेशन को करे। साथ ही साथ जो भी व्यक्ति फार्मेसी की पढ़ाई करके रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है, एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बनता है, उसके लिए एक स्टेट फार्मेसी काउंसिल का गठन किया जाता है प्रत्येक राज्य में। हर राज्य में आपके, हर स्टेट में आपको ये स्टेट फार्मेसी काउंसिल मिलती है और इसके लिए कुछ मेंबर्स बनाए जाते हैं जिन जिनको होल सोल आप कहते हो कि ये स्टेट फार्मेसी काउंसिल है। उसी का constitution as per pharmacy act है कि छः मेंबर यहाँ पे होंगे जो कि रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए उस स्टेट के, जिनमें एक इलेक्शन होगा और इलेक्शन के द्वारा, जैसे मान लीजिए कि हम सभी लोग रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं उत्तर प्रदेश में और हम लोग वोट देते हैं, अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले ही वोट दिया और हमने अपने से यानी उत्तर प्रदेश के ही छः फार्मासिस्ट मेंबर्स को चुन करके वहाँ तक भेजा। इसके बाद फाइव मेंबर्स ऐसे होते हैं जो कि प्रिस्क्राइब डिग्री या डिप्लोमा रखे हैं फार्मेसी या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में और जो है रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं जो कि नॉमिनेट किए जाते हैं कहाँ से, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। साथ ही साथ एक मेंबर ऐसा है जो कि इलेक्ट किया जाता है या फिर आ, क्या नाम है, आता है कहाँ से, मेडिकल काउंसिल से या फिर काउंसिल ऑफ मेडिकल रजिस्ट्रेशन से। साथ ही साथ एक चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव मेडिकल ऑफिसर होता है जो कि स्टेट का है और एक्स ऑफिसर होता है, यानी पहले से ऑफिसर था अब नहीं है, रिटायर हो गया, उसको रख सकते हैं। या फिर एक ऐसे व्यक्ति को जो कि मीटिंग इत्यादि जो है करने के लिए, अटेंड करने के लिए होना चाहिए, मतलब वो जब भी मीटिंग हो स्टेट फार्मेसी काउंसिल की वो प्रेजेंट रहे। साथ ही साथ एक गवर्नमेंट एनालिस्ट भी हो सकता है जो कि ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के 1940 के हिसाब से एक पोस्ट है, that is drug drug analyst, वो हो सकता है, या फिर कोई उसके जैसी ऑफिसर जो कि रिटायर हो चुका है वो भी हो सकता है, जो कि नॉमिनेट किया जाएगा बाय द स्टेट गवर्नमेंट. इन सभी चीज़ों को यानी इन सभी लोगों को एक साथ जब इकट्ठा करेंगे तो एक कॉन्स्टिट्यूशन होगा स्टेट फार्मेसी काउंसिल का, जिसका काम होगा कि वो फार्मासिस्ट का जो रजिस्ट्रेशन है, जो फर्स्ट रजिस्टर है, उसमें उसका व्यक्ति का नाम दर्ज करे और उसे ग्रीन बुक इत्यादि जो है वो इशू करे। Next question is right और what are the objectives of drug price control order. अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया, जो डीपीसीओ है यानी कि ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर, वो 1995 में आया था और ये गवर्नमेंट के सेक्शन जो गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया section three of essential commodity act 1955। Essential commodity act जो है वो 1955 में आया था, जिसके द्वारा जो जरूरी चीज़ है लोगों के लिए, व्यक्तियों के लिए, उसका प्राइस कंट्रोल करना और उसकी क्वालिटी को भी, क्वालिटी के साथ ऐसा नहीं कि प्राइस कम करना है तो क्वालिटी खराब हो जाए, उसको भी इंश्योर करना काम है। उसी के अंतर्गत उन्नीस सौ पंचानवे में डीपीसीओ का निर्माण किया गया। और जो इसके ऑब्जेक्टिव हैं ये है कि वो इसेंशियल और लाइफ सेविंग जो प्रॉपर्टीज वाली जो मेडिसिन हैं या फिर ऐसी मेडिसिन जो कि किसी बीमारी को दूर करने के काम में आ सकती हैं, उनको उन, उनकी मेडिसिन की गुड क्वालिटी के साथ ही साथ रीजनेबल प्राइस पे उनको उपलब्ध कराना ही मेन मोटिव है हमारे डीपीसीओ का। साथ ही साथ ये ड्रग का जो रैशनल यूज़ है पूरी कंट्री में और जो कॉस्ट इफेक्टिवनेस प्रोडक्शन है या फिर इकोनॉमिक साइजेस में जो प्रोडक्शन है ड्रग का, उसको भी क्या करती है, इंश्योर करती है। साथ ही साथ जो डीपीसीओ 2013 आया उसमें ये कहा गया कि जो भी इसेंशियल ड्रग्स हैं वो एट अफोर्डेबल प्राइसेस पे जनरल पब्लिक के लिए हो और कोई भी ऐसी मेडिसिन बल्क में बने जिसकी अवेलेबिलिटी हमेशा हो, ऐसा ना हो कि उसकी इमरजेंसी ट्रीटमेंट के दौरान वो बहुत ज़्यादा महंगी हो जाए, मतलब उसका प्रोडक्शन है ही नहीं देश में और जब ज़रूरत पड़ रही तो बहुत महंगी मिल रही है, तो ऐसा कुछ ना हो, उसका प्राइस इत्यादि जो है वो कंट्रोल रहे और आ, सही मात्रा में मिले, अच्छी दवा मिले और आ, सही रेट पे मिले, ये हमारा डीपीसीओ जो है वो करता है। Next question is what what for schedule Y and R. Schedule Y और schedule R as per drug and cosmetic act 1940 क्या है? तो शेड्यूल वाई जो है बहुत ही सिंपल सा है, जो कि हमारे आ, आ, कोई भी व्यक्ति को वो लाइसेंसिंग या वो फॉर्म्स के बारे में है इसमें जानकारी, जिसमें उसको परमिशन मिलती है कि वो कोई ड्रग का इंपोर्टिंग कर सकता है, इंपोर्ट कर सकता है बाहर से, या फिर किसी नई ड्रग को जो कि मार्केट में नई है उसका मैन्युफैक्चर करने का लाइसेंस ले सकता है, या फिर कोई ड्रग का वो क्लिनिकल ट्रायल इत्यादि अगर परफॉर्म करना चाहता है तो उसके लिए उसको लाइसेंसिंग या परमिशन लेनी है, वो शेड्यूल वाई में आ, के अनुसार ही उसको लेनी होती है। शेड्यूल are जो है वो बहुत सारे जो रेगुलेशंस हैं या जो रिक्वायरमेंट्स हैं फॉर the contraceptives, खास करके मैकेनिकल कंट्रासेप्टिव्स जैसे कॉन्डोम इत्यादि, उसके लिए रेगुलेशंस और रिक्वायरमेंट जो है वो हमें प्रदान करता है कौन? शेड्यूल are. जैसे कैसे बनेगा, कैसे उसको पैकिंग करेंगे, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ये सारी चीज़ें जो है वो शेड्यूल are के द्वारा ही दी जाती हैं। Next question is define registered pharmacist under the pharmacy act 1948। अभी हमने थोड़ी देर पहले फार्मेसी एक्ट के बारे में आपसे कहा। स्टेट फार्मेसी काउंसिल जो है वो स्टेट रजिस्टर बनाती है, ठीक है, जिसे फर्स्ट रजिस्टर भी बोल रहे हैं, जिसके अंदर जिसका नाम जा रहा है वही रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कहलाता है। कहने का मतलब रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट वो व्यक्ति है जिसका नाम एंटर किया जा रहा है रजिस्टर ऑफ द स्टेट में as per the state pharmacy council, और जो कि फार्मेसी का प्रोफेशन या बिजनेस को कर रहा है उसी स्टेट के अंदर। पहली चीज। दूसरी चीज, ये कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो 18 साल की उम्र पूरी कर चुका हो, साथ ही साथ वो जो प्रिस्क्राइब्ड फी है रजिस्ट्रेशन की उसको उसने पे किया हो ताकि उसका नाम फर्स्ट रजिस्टर के अंदर आए और वो स्टेट के अंदर ही बिजनेस या प्रोफेशन, फार्मेसी प्रोफेशन को कर रहा हो। साथ ही साथ ये एक ऐसा व्यक्ति होगा जिसके पास डिग्री या डिप्लोमा होगा फार्मेसी में, यानी उसने D pharm, B pharm, M pharm, ETC या फार्म डी इत्यादि कर रखा होगा, एक ऐसी इंडियन यूनिवर्सिटी से या एक ऐसे कॉलेज से जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा और आपके आ, क्या नाम है फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा अप्रूव्ड हो, जिसका मतलब आ, वो एक एक्ट के द्वारा, फार्मेसी एक्ट के द्वारा अप्रूव्ड कॉलेज अगर है तो वहीं पर अगर वो prescribed B pharm, D pharm, M pharm, pharm D इत्यादि उसने कर रखा है तो ऐसे व्यक्ति को ही हम लोग रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट मानेंगे, उसी का नाम जो है रजिस्टर के अंदर जो है वो दर्ज किया जाएगा। Next question is define opium and coca leaf. देखिए ऐसा है कि ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया है। कोका लीव्स जो होती हैं वो कोका प्लांट से जो लीफ आ रही हैं उनको हम बोल रहे हैं, और जिसमें आ, कुछ एक्सेप्ट कोई भी ऐसी लीफ जहां पर इकोनाइन या कोकीन या कोई और इस तरीके के एल्कलॉइड्स जो हैं वो रिमूव किए गए हैं, उसको छोड़ करके कोका प्लांट्स की लीफ को ही कहते हैं। या फिर कोई भी मिक्सचर जहां पर नेचुरल मटेरियल तो है लेकिन कोई ऐसा प्रिपरेशन जिसमें जीरो पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा कोकीन नहीं है, उसे हम लोग कोका लीफ के अंतर्गत रखते हैं। ये एज पर द एक्ट जो डेफिनेशन है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ओपियम का बात करें तो ओपियम जो है वो कंसंट्रेटेड जूस होता है ओपियम पोपी का, जो कि ओपियम प्लांट से प्राप्त होता है, और कोई भी मिक्सचर जिसमें नेचुरल मटेरियल भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, जो कि एक कोagulated जूस है ओपियम पॉपी का, जिसके अंदर कोई भी प्रिपरेशन में 0.2% ऑफ मॉर्फिन से ज़्यादा ना हो, उसे हम लोग ओपियम के नाम से भी जानते हैं। Next question is write the objectives of medical termination of pregnancy act. Medical termination of pregnancy act जो है वो 1971 में आया था। ये भी कई बार पूछा गया कि कब आया था, तो 1971 में आया था। और इसका केवल एक सबसे जो मेजर ऑब्जेक्टिव हो ये ये है कि ये जो प्रेगनेंसीज हैं, जो स्पेसिफिक प्रेगनेंसीज हैं, वो एंड की जा सकती हैं या उनको ख़त्म किया जा सकता है by the licensed medical professionals, जो कि मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, कोई अनट्रेंड आदमी नहीं, जिसके पास लाइसेंस है वही करेगा। और इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि जो अनवांटेड प्रेगनेंसीज हैं उनको ख़त्म किया जा सके, इलीगल जो प्रेगनेंसीज हैं उनको ख़त्म किया जा सके और रिड्यूस किया जा सकते है। अगर किसी व्यक्ति, कोई कोई महिला है जो कि प्रेग्नेंट है लेकिन ऐसा लग रहा है कि उसके लिए प्रेग्नेंट होना अनसेफ है या उसके लिए उसके हेल्थ के लिए प्रॉब्लम है, तो ऐसी प्रेगनेंसीज को ख़त्म करने का, क्योंकि किसी भी प्रेगनेंसी को बिना एक्ट के अंतर्गत अगर नहीं है तो वो हम ख़त्म नहीं करवा सकते। यानी कि प्रेग्नेंट वुमेन का अगर चाह रही है और उसकी सहमति है, उसके हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू है, तो उसके सहमति के द्वारा एक प्रिस्क्राइब्ड टाइम ऑफ फ्रेम में एक रजिस्टर्ड लाइसेंस मेडिकल प्रैक्टिशनर के अंतर्गत ही मेडिकल जो टर्मिनेशन है प्रेगनेंसी का वो किया जा सकता है। This is the objective for the medical termination of pregnancy act 1971। Next question is differentiate between law and ethics. ये दो टर्म्स बहुत बार यूज होते हैं। लॉ जो है वो सेट ऑफ रूल्स होते हैं या रेगुलेशंस होते हैं, जबकि जो एथिक्स होते हैं वो गाइडलाइंस एंड प्रिंसिपल्स होते हैं जो कि किसी व्यक्ति के द्वारा किए जाते हैं ताकि उसको किस तरीके से रहना चाहिए और किस तरीके से और लोगों के साथ या समाज के साथ व्यवहार करना चाहिए। एथिक्स जो होते हैं वो रूल ऑफ कंडक्ट्स हैं, जैसे कि हमने कहा कि अपने से बड़ों का आ, सम्मान करना चाहिए, ऊंची आवाज़ में बात नहीं करना चाहिए, गाली नहीं देनी चाहिए, these are the ethics. But laws, जब लॉज होते हैं तो वो रूल्स जो कि डेवलप किए जाते हैं किसी गवर्नमेंट के द्वारा या किसी ऑर्डर के द्वारा, जिसमें ये कहा जाता है कि जो प्रोटेक्शन है, जो, जो बैलेंस है सोसाइटी का या सिटीजन्स का, वो बना रहे। जैसे आप, आप रूल में जैसे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट की बात कर लिया, दवा बना के कोई भी बेच सकता था अगर ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट ना होता तो। इथिक्स में ये है कि हम सही दवा बना करके लोगों को बेचें, दिस इज द एथिक्स. लेकिन रूल ये कहता है कि सही ही दवा मार्केट में बिकेगी। ये दोनों में आप कह सकते हो अंतर है। एक चीज़ और, जो इथिक्स है वो लोगों के अवेयरनेस से आता है कि क्या सही है क्या गलत है, उसमें आता है, या सोसाइटी के द्वारा कहा जाता है कि ये सही है या गलत है। जबकि लॉज जो होती हैं वो इन्फोर्स किए जाते हैं by the government to the people, अपने लोगों के ऊपर गवर्नमेंट के द्वारा लॉ बना करके उन रूल्स, सेट ऑफ रूल्स को लागू किया जाता है ताकि किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से परफॉर्म किया जा सके, एक मैनर में परफॉर्म किया जा सके। Next question is thirty nine, write the function of government analyst. अभी हम लोग थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि जो हमारे ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं वो सैंपल लेकर के गवर्नमेंट uh, जो टेस्टिंग लेबोरेटरीज हैं या एनालिसिस के लिए उसको भेजा जा सकता है। इस एनालिसिस को करने वाला व्यक्ति ही क्या कहलाएगा, गवर्नमेंट एनालिस्ट। गवर्नमेंट एनालिस्ट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो ड्रग की एनालिसिस या टेस्टिंग है, कॉस्मेटिक्स की जो ड्रग एंड जो एनालिसिस या टेस्टिंग है उसके लिए उनको एम्प्लॉय किया जाता है, जो कि सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी या ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी जो है स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी की, वहाँ पर उसको हम लोग डालते हैं। जो ड्यूटीज़ हैं गवर्नमेंट ड्रग एनालिस्ट की वो ये है कि ये जो सैंपल्स इंस्पेक्टर्स के द्वारा या कस्टम ऑफिसर्स के द्वारा या किसी और ऑफिसर के द्वारा भेजी जा रही है उसको टेस्ट करे as per the analysis protocol जो कि दिया गया है। जैसे मान लीजिए एस्प्रिन है तो उसका एक प्रोटोकॉल बनाया गया है कि किस तरीके से इसको हम लोग एस्प्रिन की टैबलेट को टेस्ट करेंगे या उसकी एनालिसिस करेंगे कि ये सही है, इसमें मात्रा सही है, इसमें किसी तरीके की मिलावट नहीं की गई है। उसको करने के बाद उसका एक रिपोर्ट बनाना और रिपोर्ट जो है वो ड्रग इंस्पेक्टर या जो कस्टम डिपार्टमेंट या जो भी डिपार्टमेंट से उसके पास वो सैंपल पहुंचा है वहां तक उसको पहुंचाना। जो भी उसका रिपोर्ट है, जो भी रिसर्च की गई है, जो भी पब्लिकेशंस है वो अप टू डेट रखना ड्रग एंड फार्मास्यूटिकल्स के इंफॉर्मेशन के साथ और गवर्नमेंट को उसको प्रोवाइड कराना ही गवर्नमेंट एनालिस्ट की फंक्शन या उसके काम या उसकी ड्यूटीज़ होती हैं। Next question is write the functions of D TAB. D TAB जिसे हम लोग ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड भी बोलते हैं, ये एक ऐसी हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है जो कि टेक्निकल मैटर्स जो कि ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट को लागू करने या उससे रिलेटेड किसी और टेक्निकल एडवाइजरी के लिए बनाई गई है। ये ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के अंतर्गत ही है और जो हमारा central drug standard control organisation जिसे हम लोग सिडस्को के नाम से भी जानते हैं, ministry of health and family welfare के अंतर्गत उस, उसके अंतर्गत ये काम करती है। ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के, के को लागू करने में जिस तरीके के टेक्निकल मैटर्स एराइज होते हैं या इस एक्ट के एडमिनिस्ट्रेशन में अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आती है तो उससे रिलेटेड काम जो है वो हमारी डी टैब जो है वो देखती है, यानी कि ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड जो है वो उन सभी मैटर्स को सॉल्व करती है जो भी टेक्निकल इश्यूज हैं हमारे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में या ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड जो टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन ढूंढने का काम करती है। Next question is define cannabis hemp और कैनाबिस जिसको हेम्प भी बोलते हैं और नारकोटिक ड्रग्स। देखिए कैनाबिस जो होती है वो कैनाबिस का मतलब है कि एक इसमें कई सारे आपके डेफिनेशन है। पहला तो चरस जो कि रेजिन्स के रूप में सेपरेटेड रेजिन है, जो कि हमारे प्लांट जो कि प्यूरिफाइड फॉर्म में है या क्रूड क्रूड फॉर्म में है, कैनाबिस प्लांट से जो प्राप्त करते हैं। साथ ही साथ ये कंसनट्रेटेड प्रिपरेशन हो सकता है या रेजिन हो सकता है, जिसे हम लोग हैशिस ऑयल या फिर लिक्विड हैशिस के नाम से भी जानते हैं। गांजा जो है वो भी कैनाबिस के अंतर्गत आता है, जो कि फ्लावरिंग या फ्रूटिंग क्रॉप्स होते हैं कैनाबिस प्लांट के, जो गांजे का प्ला-, प्लांट होता है या आप बोल सकते हैं भांग का प्लांट जो होता है वहाँ से। और इसमें हम लोग सीड या लीव्स की बात नहीं कर रहे हैं, केवल फ्लावरिंग टॉप्स की बात कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ इस तरीके का कोई और नाम, जैसे भी हमने लिया गांजा लिया, हमने गांजे को हम लोग भांग भी बोल रहे हैं, ये सब उसी के अंतर्गत आएगा। इसका कोई भी मिक्सचर जो कि नेचुरल हो, नेचुरल मटेरियल से बना हो या फिर विदाउट नेचुरल मटेरियल से बना हो, जिसमें कैनाबिस का फॉर्म्स है या कोई भी जो ड्रिंक है जो कि इस प्लांट्स के पार्ट से बनाई गई है, वो भी जो है वो कैनाबिस या हेम्प के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट is narcotic drugs, हम लोग पहले भी डिस्कस किए थे। नारकोटिक ड्रग्स का जो डेफिनेशन इस एक्ट में है वो ये कह रहा है कि नारकोटिक ड्रग्स का मतलब होता है कोई भी कोका लीफ, कोई भी कैनाबिस, ओपियम या पोपी स्ट्रॉ, जिसमें इन सभी चीज़ों, इन सभी चीज़ों से बनी हुई चीज़ें, वो सभी सब क्या कहलाएंगी, नारकोटिक ड्रग्स के अंतर्गत आएंगी। Next question is explain education regulation. अभी हम लोग थोड़ी देर पहले इसको भी डिस्कस किया कि जो फार्मेसी एक्ट है हमारा, the pharmacy council of India जिस एक्ट के अंतर्गत बनी है, that is pharmacy act 1948, जिसमें सेक्शन 10 के अंतर्गत पीसीआई का, अ, जो फॉर्मेशन है एजुकेशन रेगुलेशन का वो किया गया। एजुकेशन रेगुलेशन जिसे हम लोग ईआर के नाम से भी जानते हैं और इस समय तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। जो डिप्लोमा इन फार्मेसी के बच्चे मुझे सुन रहे हैं वो अब जान रहे हैं कि उनको ई आर 2020 के हिसाब से पढ़ाया जा रहा है। इसके पहले उन्हें ई आर, अ, 1991 के थ्रू पढ़ाया जाता था। अभी बड़ा नाम ये फेमस हुआ पिछले एक दो सालों में। तो जो ई आर है, एजुकेशन रेगुलेशन है, इसका काम क्या है? ये, ये कहता है कि हमारे देश में फार्मासिस्ट का जो क्वालिफिकेशन है और जो एजुकेशन है उसका स्टैंडर्ड बनाना, यानी क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन है एडमिशन लेने की, क्या ड्यूरेशन ऑफ कोर्स का कितना होगा, जो सिलेबस है वो क्या होगा, मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगा, कितने मिनिमम मार्क्स अगर आप पाते हैं तो एग्जाम में आप पास होंगे, क्या नेचर और ड्यूरेशन होगा प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का, ईटीसी, ये सब कुछ जो है वो हमारा ई आर ही हमें बताता है। यानी आप भारतवर्ष के किसी भी कॉलेज में डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे हैं, बैचलर इन फार्मेसी कर रहे हैं, एम फार्म कर रहे हैं, फार्म डी कर रहे हैं, कोई भी कोर्स जो फार्मेसी से रिलेटेड अगर आप कर रहे हैं, तो जो भी आप नियम और कायदा कानून आपका कॉलेज, आपकी यूनिवर्सिटी आपको बताता है, वो सब का सब जो है वो ई आर के थ्रू ही वो आपको बता रहा होता है।
साथ ही साथ जो मिनिमम कंडक्शन है इंस्टीट्यूशन को, ताकि जो आपका कंडीशंस हैं, अ, जो कि अप्रूवल चाहिए पीसीआई का, जो आपके कॉलेज को कोर्स कंडक्ट करने के लिए या फिर, अ, फार्मासिस्ट बनाने के लिए, फार्मासिस्ट की पढ़ाई करने के लिए, उसका निर्धारण भी हमारा ईआर ही करता है। साथ ही साथ जो एग्जामिनिंग अथॉरिटी है उनको जो अप्रूवल चाहिए कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन का, उसका भी निर्धारण करता है। और जो, अ, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनका भी रिकॉग्निशन जो है वो ईआर के द्वारा ही फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में किया जाता है। साथ ही साथ जो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म्स हैं फार्मासिस्ट के लिए, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए, जो आप हॉस्पिटल ट्रेनिंग इत्यादि करते हैं उसके लिए जो फॉर्म्स हैं वो भी तैयार करने का काम फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के एजुकेशन रेगुलेशन के द्वारा ही किया जाता है। तो ये सारे काम हैं एजुकेशन रेगुलेशन के। Next is define cosmetics as per drug and cosmetic act. तो पिछले वीडियो में हम लोग ड्रग की डेफिनेशन देखे थे, इस बार कॉस्मेटिक्स की देख लेते हैं। कॉस्मेटिक्स मिक्स, अ, का मतलब होता है कोई भी आर्टिकल जो कि रब करने के लिए, पोर करने के लिए, स्प्रिंकल करने के लिए या स्प्रे करने के लिए, अ, किया जाता है या फिर इंट्रोड्यूस किया जाता है, जो ह्यूमन बॉडी के, अ, किसी भी पार्ट के को साफ करने के लिए, उसको सुंदर बनाने के लिए, उसके अट्रैक्टिवनेस को, अ, प्रमोट करने के लिए, या फिर उसकी अपीयरेंस, जैसे कि कोई व्यक्ति का थोड़ा सा रंग दबा हुआ है तो उसको खोलने के लिए, अ, या उसको अल्टर करने के लिए यूज़ किया जा रहा है। ऐसे किसी भी, अ, इंटेंडेड प्रोडक्ट को जो कि यूज़ किया जा रहा है, अ, फॉर उ-, ऊपर जितनी बातें कही उसके लिए, उसी को हम लोग कॉस्मेटिक्स के अंतर्गत रखते हैं। And this is the definition as per drug and cosmetic act. Next question is what is restricted licence. कुछ, अ, कुछ लोगों को रिस्ट्रिक्टेड लाइसेंस फॉर ड्रग्स दिया जाता है जो कि फॉर्म, अ, ट्वेंटी ए और ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी वन ए के अंतर्गत आता है। ये फॉर्म जो है वो इशू किए जाते हैं बाय the एप्लीकेंट जो चाहता है कि कुछ ड्रग्स जो हैं बिना किसी कॉम्पिटेंट इंडिविजुअल के सुपरविजन के द्वारा, अ, जो है वो बेचे जाएं। जैसे ओवर द काउंटर ड्रग हैं कुछ, या कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि हेल्थ से रिलेटेड है, उनका प्रोडक्ट उनको वो बेच सकता है, उसके लिए वो रिस्ट्रिक्टेड लाइसेंस जो है वो प्राप्त करता है। यानी वो सभी शेड्यूल एच ड्रग और शेड्यूल एक्स और ये सब नहीं बेच सकता, ओवर द काउंटर ड्रग या फिर, अ, थोड़े बहुत, अ, जो, अ, प्रॉपर्टीज़ वाली ड्रग्स हैं जिनके लिए मेडिकल, अ, प्रैक्टिशनर की या फार्मासिस्ट की आवश्यकता नहीं है, उनको बिना किसी सुपरविजन के बेचा जा सकता है, उसके लिए लाइसेंस जो है वो जारी कराता है और उस लाइसेंस को हम कहते हैं restricted licence for the drug. Next question is, uh, write the labelling requirement for ophthalmic preparations. Ophthalmic preparations वो ड्रग्स होती हैं जो कि आंखों के लिए आप यूज़ करते हैं और इस पर कुछ वार्निंग्स जो है वो लिखना ज़रूरी है। अब इसमें अलग-अलग कैटेगरी है। पहला तो ये कोई, अ, ड्रग ऐसी होती है जो कई बार आप यूज़ कर सकते हैं, मल्टी यूज़ कंटेनर्स में अंदर आ, आ, आती है, यानी एक बार आपने उसको ओपन कर लिया तो आप एक महीने या दस दिन या बारह दिन या एक हफ्ता उसको यूज़ कर रहे हैं, यानी बार-बार आप उसको खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं। तो उस पर लिखना होता है कि to avoid contamination do not touch the tip of the container to any surface, क्योंकि जो टिप है उससे ही ड्रॉप आपकी गिरने वाली है, आई ड्रॉप। तो अगर उसको आप हाथ से टच करते हैं या किसी कंटेनर, किसी और चीज़ से आप उसको टच करेंगे तो वो कंटामिनेटेड हो जाएगी और आँख जो है वो काफ़ी सेंसिटिव है, तो वहाँ पे हम किसी तरीके का डस्ट पार्ट के लिए या बैक्टीरिया इत्यादि को जाना नहीं दे सकते, इसीलिए इस तरीके की वार्निंग आपको लिखना पड़ता है। साथ ही साथ आप ये भी लिखते हैं replace cap after the use, एक बार यूज़ करने के बाद तुरंत ढक्कन उसका बंद करके रख दीजिए। नेक्स्ट, अगर ऑप्थेल्मिक ड्रग जो है वो एक सिंगल यूज़ कंटेनर में आ रही है, यानी एक ही बार में आप उसको यूज़ करना है, तो आप सेम चीज़ दिखेंगे कि जो अवॉइड करना है कंटामिनेशन को, तो टिप को उसके किसी चीज़ से टच नहीं करना है। साथ ही साथ ये भी लिखना है do not re reuse once open discarded, एक बार में ही यूज़ करिए, दोबारा इसको रीयूज़ नहीं करना है। अगर बच गई है दवा तो उसको उठा करके फेंक दीजिए, उसको दोबारा यूज़ नहीं करना है। अगर कोई ऑप्थेल्मिक ड्रग है, तीसरा जो कैटेगरी है उसमें अगर मरकरी पड़ा हुआ है एज अ प्रिजर्वेटिव, तो हम लोग लिखते हैं कि दिस प्रोडक्ट कंटेन्स, जो भी प्रोडक्ट का नाम है और जितनी क्वांटिटी ऑफ मरकरी है वो आप लिखना पड़ेगा, mercury as a preservative and do not use this product if you are sensitive to mercury या फिर इस तरीके की किसी चीज़ से और any other ingredient containing the mercury. Next question is what are the objective of drugs and magic remedies act. Drugs and magic remedies act जो है वो 1954 में आया था और ये कह रहा था कि uh, कई सारे उसके पहले हमारे देश में खास करके आज भी है बट वो एक्ट के अंतर्गत आता है तो वो लीगल नहीं है कि कोई व्यक्ति ये कहे कि हम किसी पर्टिकुलर बीमारी का इलाज कर सकते हैं या किसी दवा को खाने से कोई बीमारी ठीक हो जाती है, इस तरीके के एडवर्टीजमेंट या एक्ट रोकने का काम करता है। इस तरीके के किसी तरीके का एडवर्टीजमेंट हम नहीं कर सकते ड्रग्स को सर्टेन केसेस में, या फिर आ, कोई मैजिक रेमेडीज़ बता दे कि इसको दवा खाओगे तो झट से पतले हो जाओगे या डायबिटीज़ दूर हो जाएगी, ऐसे बहुत सारे ऐड कई बार आप देखते हैं जो कि इलीगल है as per the drugs and magic remedies act. साथ ही साथ ये जो है रेगुलेट करता है जो भी एडवर्टीजमेंट है मेडिसिन की उसको रोकने का काम करता है। मेडिसिन का एडवर्टीजमेंट इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर मेडिसिन का आप एडवर्टीजमेंट करेंगे तो लोग सेल्फ मेडिकेशन करना शुरू कर देंगे, ठीक है, और सेल्फ मेडिकेशन करेंगे तो उनके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होगा। सेल्फ मेडिकेशन को रोकने का काम करती है हमारा ये एक्ट। साथ ही साथ किसी भी तरीके के डिसीज़ या डिसऑर्डर को के से रिलेटेड जो भी एडवर्टीजमेंट है उनको रोकने का काम करती है। किसी तरीके की मैजिक क्वांटिटीज़ या मैजिक रेमेडीज़ का एडवर्टीजमेंट इत्यादि रोकने का काम भी हमारा ये एक्ट करता है ताकि लोगों के हेल्थ के साथ कोई खिलवाड़ ना हो सके। Next question is what is a patent. हम लोग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की बात कर रहे थे तो वहाँ पे भी हमने इसको डिस्कस कर लिया है। वैसे तो पेटेंट जो होता है कि कोई व्यक्ति अगर कोई इन्वेंशन कर रहा है, उसे हम लोग इन्वेंटर बोलते हैं, वो एक डॉक्यूमेंट है जो कि आपके राइट के रूप में आता है और जो एक्सक्लूसिव राइट्स हैं वो उस इन्वेंशन को दे दिया जाता है ताकि जैसा चाहे वो वैसा उसका यूज़ कर सके, मतलब कोई और व्यक्ति उसके पेटेंट को यूज़ करे। जो भी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है उस पेटेंट को बनाने में वो पब्लिक डोमेन में डिस्क्लोज तो की जाती हैं, लेकिन कोई व्यक्ति जब तक कि पेटेंट का एक सर्टेन टाइम पीरियड है तब तक उसे यूज़ नहीं कर सकता। कोई भी नई चीज़, कोई भी नया जो टेक्निकल सोल्यूशन है किसी प्रॉब्लम का, अगर वो लेकर के आ रहा है तो उसे हम लोग इन्वेंशन बोलेंगे, और उस इन्वेंशन को, उसके राइट को उस इन्वेंटर को देने के लिए जो प्रोसीजर है उसी को क्या बोलते हैं, patent. Next question is definition of absolute alcohol and denatured alcohol as per the act. जो एक्ट हम लोग बात कर रहे थे medical and toilet preparation act 1955, उसके अंतर्गत अल्कोहल का मतलब होता है किसी भी स्ट्रेंथ का इथाइल अल्कोहल जो जिसका केमिकल कंपोजिशन होता है C two H five O H, as per chemistry भी यही होता है। एब्सोल्यूट अल्कोहल का मतलब होता है वो अल्कोहल जो कि ब्रिटिश फार्माकोपिया के स्पेसिफिकेशन को को फॉलो कर रहा है और उसमें किसी भी तरीके का वाटर नहीं है, डिहाइड्रेटेड अल्कोहल है। जनरली ये 95% अल्कोहल होता है, थोड़ा बहुत तो पानी रहता ही है, लेकिन हम मानते हैं कि बिल्कुल पानी उसमें नहीं है, यानी कि डिहाइड्रेटेड अल्कोहल को एब्सोल्यूट अल्कोहल के नाम से जानते हैं। डीनेचर स्पिरिट या डीनेचर अल्कोहल उसको बोलते हैं, वो अल्कोहल है जो किसी भी स्ट्रेंथ का हो सकता है, लेकिन ये ह्यूमन कंजप्शन के लिए सही नहीं है, यानी इसमें किसी चीज़ की मिलावट की गई है as per the central government या फिर स्टेट गवर्नमेंट के लिए, और इसके लिए जो अप्रूवल है वो लिया गया है, उसमें कुछ मिलावट की गई है जिसको हम लोग सीधे अपने शरीर के अंदर नहीं ले सकते, उसे पी नहीं सकते या उसे कंज्यूम नहीं कर सकते, उसे हम कहते हैं डीनेचर्ड स्पिरिट या फिर डीनेचर्ड अल्कोहल। नेक्स्ट है हमारा question, give the examples of any four narcotic drugs. कोई भी सब्सटेंस जो कि आपके सीवियर पेन को मॉडरेट करता है और ओपियम जो रिसेप्टर्स हैं उन पर जा कर के बाइंड करके अपने एक्शन को शो करता है, सच एज मॉर्फिन या फिर कोडीन, लेकिन ये ओपियम से ना बने हो उसे हम लोग नारकोटिक प्रोडक्ट्स के रूप के अंतर्गत रखते हैं। ये ओपियम रिसेप्टर पर बाइंड करते हैं सेंट्रल सेंट्रल नर्वस सिस्टम के, और इन्हें हम लोग ओपियाइड्स भी बोलते हैं, नारकोटिक्स ड्रग्स को ही ओपियाइड्स भी बोलते हैं। एग्जाम्पल्स हैं, जैसे एक ड्रग के नाम है कोडीन है, डेक्स डेक्स्ट्रो प्रोपेक्सिफिन है, डाईहाइड्रोकोडीन है, फेंटेल है, हाइड्रोकोटोन है, हाइड्रोमॉर्फोन है, कीटो बेमिडोन है, मॉर्फिन है, ऑक्सीकोडोन, पेथिडीन, टेलनिडीन एंड ट्राई मर्पेडीन। ये सब एग्जाम्पल्स हैं नारकोटिक ड्रग्स के। क्वेश्चन में चार ही पूछा था, आपको जो याद आ जाए इसमें से चार नाम वो आप वहाँ पर लिख सकते हैं। Next question is write the patent और प्रोप्राइटरी मेडिसिन। इसका क्या मतलब है एज पर द एक्ट? तो as per the act patent और प्रोप्राइटरी मेडिसिन हम उन दवाओं को कहते हैं, उन फॉर्मुलेशंस को कहते हैं जो कि आयुर्वेदिक, सिद्धा या यूनानी सिस्टम्स के अंतर्गत आते हैं और जिनका फार्मूला इनकी जो ऑथोरेटिव बुक्स हैं, जैसे आयुर्वेदिक है तो आयुर्वेदा के अंदर लिखा हुआ है, या सिद्धा जो किताबें हैं या यूनानी की जो किताबें हैं उनके अंदर उस फार्मूला को लिखा गया है, बताया गया है, और इस तरीके के जो ड्रग्स हैं, जो फार्मूलेशंस हैं, उन्हीं को हम लोग पेटेंट या प्रोप्राइटरी मेडिसिन के अंतर्गत रखते हैं। साथ ही साथ किसी और अदर सिस्टम की जो मेडिसिन हैं, जो कि एक रेमेडी या प्रिस्क्रिप्शन है जो कि रेडी है, आ, मतलब तैयार किया गया है फॉर्मुलेशन, जिसको आप सीधे इंटरनल या एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन में लेते हैं ह्यूमंस के ऊपर या एनिमल्स के ऊपर, जिसका इंक्लूजन अभी तक इंडियन फार्माकोपिया में या किसी और फार्माकोपिया में अभी तक नहीं किया गया है, उसे, उसको भी जो है हम लोग पेटेंट या प्रोप्राइटरी मेडिसिन के अंतर्गत रखते हैं। Next is last question for today's session और या फिर इस सब्जेक्ट के लिए जो अभी तक मैंने तैयार किया वो है आपका what do you mean by opium derivative and prepared opium. तो ओपियम डेरिवेटिव किसी भी मेडिसिनल ओपियम को हम बोल सकते हैं जो कि प्रोसेस, नर्सरी प्रोसेस के द्वारा गया है, जिसका मेडिसिनल यूज़ किया जाएगा as per the Indian pharmacopoeia या फिर किसी भी और फार्माकोपिया के द्वारा, जिसमें नेचुरल मटेरियल या तो मिक्स किया गया पाउडर फॉर्म में या फिर ग्रेजुएटेड फॉर्म में, जो कि ओपियम पोपी से निकाला गया है। ये प्रिपेयर्ड ओपियम जो होते हैं, नेक्स्ट है हमारा प्रिपेयर्ड ओपियम। प्रिपेयर्ड ओपियम कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है जो कि ओपियम के द्वारा ऑब्टेन किया गया ऑपरेशंस के द्वारा, जिसका ट्रांसफॉर्मेशन किया गया है ओपियम से किसी एक्सट्रैक्ट में, जिसका हम लोग जो कि स्मोकिंग के लिए या फिर किसी और तरीके से उसको जला करके या फिर उसका स्मोक बना करके प्रिपेयर किया गया है। फिनेंथ्रीन जो एल्कलॉइड्स हैं जिसमें मॉर्फिन, कोडीन, थाइबिन, ईटीसी आते हैं, उनके सॉल्ट्स को भी हम लोग प्रिपेयर ओपियम के अंतर्गत रखते हैं। डाई एसिटाइल मॉर्फिन जो है उसको भी हम लोग एक एल्कलॉइड है जिसे हम लोग डायमॉर्फिन या फिर हेरोइन या फिर उसके सॉल्ट जो हैं वो भी हम प्रिपेयर्ड ओपियम के अंतर्गत रखते हैं। साथ ही साथ जितने भी प्रिपरेशंस हैं जिसमें 0.2% से ज़्यादा मॉर्फिन या कोई और डाई एसिटाइल मॉर्फिन जैसी चीज़ें अगर हैं तो उसी को हम लोग प्रिपेयर्ड ओपियम के अंतर्गत रखते हैं। तो ये थे हमारे पहले और दूसरे पार्ट में मिला करके टोटल इक्यावन questions of important questions of pharmaceutical jurisprudence. ये सभी प्रश्न आप एग्जाम से पहले मैंने जितना जल्दी जल्दी इनके आंसर, क्योंकि लंबे वीडियोस बन जाते हैं तो कोई देखता नहीं है, तो ताकि कुछ आंसर भी आपको आइडिया लगे, बाकी आपने पढ़ाई इसकी कर रखी है। इन क्वेश्चंस को हम इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मतलब प्रीवियस ईयर्स में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, केवल एक यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑल ओवर इंडिया मैंने करीब 20-25 यूनिवर्सिटीज़ के क्वेश्चन पेपर निकालने के बाद इन क्वेश्चंस को आपके लिए पिकअप किया है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इनसे रिलेटेड और भी प्रश्न बन सकते हैं, उनके आंसर को अगर आप डिस्कस करिएगा तो ये इक्यावन क्वेश्चन करीब नब्बे सौ क्वेश्चन तक पहुंच जाएगा, क्योंकि कहीं में सन पूछ लिया जाता है, कहीं में यूज़ पूछा जाता है, कहीं कुछ और पूछा जा रहा है, तो वो आप यहाँ पर देख करके इसको सीख सकते हैं या बता सकते हैं। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके काम आए और आपको अच्छा लगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.